Hello friend, CKD stock market news channel में आप सभी का स्वागत करता हूं और पांच ऐसे म्यूचुअल फंड की बात करूंगा जिनका शेयर मार्केट के बढ़ने या गिरने से या घटने से कुछ खास इंपैक्ट देखने को नहीं मिलता है। इन म्यूचुअल फंड्स को जैसे चलना है इनकी तैयारी वैसे ही रहती है। तो सबसे पहला जो मैंने आपके सामने म्यूचुअल फंड रखा हुआ है इसका नाम है Motilal Oswal mid cap fund direct growth. जी हाँ, Motilal Oswal mid cap fund direct growth. अगर आप म्यूचुअल फंड की दुनिया में नए हैं या मोतीलाल ओसवाल के बारे में जानना चाहते हैं तो सिंपल सी बात है, आप इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। सिंपल एक काम जरूर कर सकते हैं, एक एसआईपी डाल के स्टार्ट कीजिए और उसके बाद में छः सात महीने इसको ट्रैक कीजिए, उसके बाद रिटर्न आपको खुद ब खुद समझ में आएगा। क्योंकि छः महीने के अंदर मार्केट आपको गिरावट भी देखने को मिलेगी, छः महीने में मार्केट में आपको वापस से रिकवरी भी देखने को मिलेगी और अल्टीमेटली आप ये पा पाएंगे कि आपके अदर म्यूचुअल फंड से ये म्यूचुअल फंड किस तरीके से काम कर रहा है। ठीक है, और बाकी जिनके पास ये Motilal Oswal mid cap fund है तो उन्हें रिटर्न तो समझ में आ ही रहा होगा, क्योंकि एक साल में करीब करीब पचास परसेंट से ऊपर का रिटर्न इस म्यूचुअल फंड ने अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर करके दिया है। दस हज़ार तीन सौ अठहत्तर करोड़ का इसका मार्केट कैप है, पॉइंट सिक्स वन परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है। एक्सपेंस रेशियो किसी को नहीं पता तो पता होना चाहिए कि एक्सपेंस रेशियो आपकी पॉकेट से ही काटा जाता है, जो कि फंड मैने-, जो कि फंड मैनेजर आपके पैसे को मैनेज करने के लिए उसको फीस देता है asset management company. Nifty mid cap एक सौ पचास टी आर आई को ये बेंचमार्क की तरह फॉलो कर रहे हैं। एक साल के अंदर निकलने की कोशिश करोगे तो एक परसेंट का अलग से एग्जिट लोड भी आएगा। दस साल में देखिए छः सौ बहत्तर परसेंट का रिटर्न इस फंड ने बना के दिया है। इसी सीरीज़ में H D F C mid cap opportunity fund की बात करेंगे, ये भी किसी से पीछे नहीं हटा हुआ है और पैंसठ हज़ार तीन सौ चौरानवे करोड़ का बहुत बड़ा असेट साइज है। अगर मिड कैप कैटेगरी में बात करें तो सबसे ज़्यादा जो असेट साइज है और जित जितनी भी हम म्यूचुअल फंड्स को मिड कैप कैटेगरी में रख सकते हैं तो सबसे ज़्यादा जो असेट साइज है सबसे बड़ा वो इसी फंड का है, पैंसठ हज़ार तीन सौ चौरानवे करोड़। पॉइंट सेवन फोर परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है, सिक्स पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट का कैश होल्ड करके चल रहे हैं। निफ्टी एक सौ पचास, निफ्टी मिड कैप एक सौ पचास, टी आर आई को ये बेंचमार्क की तरह फॉलो करते हैं। अगेन एक पर एक साल के अंदर निकलने की कोशिश करोगे तो एक परसेंट का अलग से एग्जिट लोड आएगा। नेक्स्ट इस सीरीज में जिस म्यूचुअल फंड की बात कर रहा हूँ उसका नाम है Motilal Oswal large and mid cap. इससे पहले जो बात करी थी वो केवल मिड कैप कैटेगरी में आपका पैसा जाता। अभी यहाँ पर बात कर रहा हूँ large and mid cap category के कॉम्बो वाले म्यूचुअल फंड्स, तो मोतीलाल ओसवाल भी बेहतरीन म्यूचुअल फंड काम कर रहा है। चार हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़ का असेट साइज है, पॉइंट फाइव एट परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है। Nifty large and mid cap दो सौ पचास टी आर आई को ये फॉलो करके चल रहे हैं। एग्जिट लोड यहाँ पर अच्छी चीज़ है कि केवल पंद्रह दिन का एग्जिट लोड है। केवल पंद्रह दिन के, अगर पंद्रह दिन आपको ये म्यूचुअल फंड अच्छा नहीं लगता है तो पंद्रह दिन के बाद आप एग्जिट कर सकते हो। एक्सपेंस रेशियो जो पढ़ना होगा वो आपसे पड़ जाएगा, पर जी हाँ एग्जिट लोड आपसे नहीं लिया जाएगा। इसके साथ साथ अगर मैं कुछ ऑल्टरनेट प्रोवाइड करने की कोशिश करूँ large and mid cap category में, तो आप एक बार क्वांट के large and mid cap category के म्यूचुअल फंड को, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के large and mid cap category के म्यूचुअल फंड को, Bandhan core equity direct growth को, इसके साथ साथ Mirae asset large and mid cap category के म्यूचुअल फंड को, इन सभी म्यूचुअल फंड्स का एक बार रिव्यू आप चेक कर सकते हो। इनकम टैक्स फाइलिंग का सीजन चल रहा है और बहुत ही मिनिमम कॉस्ट पे आपको इनकम टैक्स फाइलिंग की सर्विसेज यहाँ पर दी जा रही हैं। अगर शेयर मार्केट के अंदर या म्यूचुअल फंड को बेचने या खरीदने से अगर आपको लॉस हुआ है तो डेफिनेटली आपको इनकम टैक्स फाइल करना चाहिए, क्योंकि अगर आप इनकम टैक्स फाइल कर सकते करते हो म्यूचुअल फंड के लॉस का या शेयर मार्केट के लॉस का, तो उससे आपको फ़ायदा ये होता है कि वो लॉस आपका आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड हो सकता है।
अगर आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड हो सकता है तो इसका क्या मतलब हो, कभी भी आपको अगर आने वाले आठ साल के अंदर गेन हुआ तो उसका बेनिफिट आपको उस लॉस से सेट ऑफ करने को मिलेगा। इसके साथ साथ अगर आप सैलरीड एम्प्लॉय हैं तो भी आपको इनकम टैक्स फाइलिंग की सुविधा ज़रूर मिलनी चाहिए अच्छे अच्छे कीमत पर, अच्छे रेट पर। तो यहाँ पर CKD stock market news channel का एक इनिशिएटिव है कि हर बंदा इनकम टैक्स फाइल करे और देश की तरक्की के लिए थोड़ा पार्टिसिपेशन करने के लिए थोड़ा सा योगदान देने की चेष्टा करें। अंतिम समय तक वेट ना करें इकतीस जुलाई तक, क्योंकि वेबसाइट बहुत ज़्यादा क्रैश हो रही है तो अंतिम समय में कुछ भी हो सकता है। तो जल्दी से जल्दी दिए गए जो आपके सामने दो ये व्हाट्सएप नंबर रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, इनमें से किसी भी नंबर पर आप कॉल करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, म्यूचुअल फंड से रिलेटेड कोई डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। बहुत बहुत धन्यवाद।